yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूँ योग की एक नई जानकारी। लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारी जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। आज हम बात करने वाले हैं district Ayush society Mahendragarh narnaul की। यहाँ पर yogainstructor के पार्ट टाइम 30 पद आए हुए हैं। इनके स्थान अलग-अलग हैं। नीचे एक लिस्ट आपको दिखाई देगी, उसके माध्यम से आप जान पाएंगे कि आपके गांव में योग की vacancy है या फिर नहीं है। यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो W W W dot Mahendragarh dot gov dot in पर आवेदन फॉर्म डला हुआ है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और भरा हुआ फॉर्म आपको 15/12/2020 शाम को 5 बजे से पहले डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक ऑफिस narnaul में जाकर जमा कर देना है या फिर बाई पोस्ट भी आप जमा कर सकते हैं। आवेदन फॉर्म पर आपको वैलिड ईमेल आईडी एवं मोबाइल नंबर लिखना पड़ेगा, क्योंकि यदि इंटरव्यू में कोई भी चेंजेस होते हैं तब आपको जानकारी मेल के माध्यम से या फिर फ़ोन नंबर के माध्यम से दी जाएगी। योग का इंटरव्यू 23 तारीख को रखा गया है, 23 दिसंबर को आपका इंटरव्यू होगा, ध्यान रखिएगा। लेकिन यदि चेंजेस होते हैं तो मोबाइल के माध्यम से या फिर ईमेल के माध्यम से आपको जानकारी दी जाएगी। इंटरव्यू के समय पर आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट ले जाने होंगे। कोई भी आपको प्रॉब्लम है तब दिए गए फ़ोन नंबर पर आप बात कर सकते हैं। योग के लिए क्वालिफिकेशंस इन्होंने बताई हुई है कि आपके पास 10+2 होना चाहिए, साथ में बाईसीबी द्वारा करवाए जाने वाला योग वेलनेस instructor का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। 18 साल से लेकर 42 साल तक के व्यक्ति यहां पर आवेदन कर पाएंगे। लोकल कैंडिडेट को वरीयता मिलने वाली है। सैलरी 8000 पर मंथ मिलेगी। इंटरव्यू मैं आपको बता चुका हूं कि 23/12/2020 को होना है। जो भी व्यक्ति यहां पर आवेदन कर रहे हैं वह इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा पॉज करके। नीचे यह इसका फॉर्म है जो कि आपको इनकी वेबसाइट पर मिल जाएगा आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। राजकीय आयुर्वेदिक औषधालयों की यह सूची है, इसको आप पढ़ लीजिएगा कि आपके गांव में vacancy है या नहीं है। इसको आप एक बार पॉज कर ले और पढ़ लीजिएगा, मैं बताने वाला नहीं हूं। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।